बिर्यानी तो हम सभी को बहुत पसंद होती है और बिर्यानी को फ्रेश घर के बिर्यानी मसाले से बनाए जाये तो बात ही क्या है आज मैं आपके लाई हूँ फ्रेश और अरमाटिक बिर्यानी मसाले की एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी Hello Friends, Welcome to Foods and Flavors, मैं हूँ शिलपी Coriander Seeds, यहाँ पर है 10 छोटी वाली इलाइची एक टेबल स्पून भरके काली मिर्ची एक टेबल स्पून सौफ एक टेबल स्पून नॉमल वाला जीरा या Cumin Seeds एक टेबल स्पून शाह जीरा दो बड़ी इलाइची या बेक काडमम दो जावित्री या मेस दो स्टार, एक टेबल स्पून दगड या फिर जिसको की स्टोन फ्लावर कहा जाता है और इसके साथ ही हम यूज करेंगे 10 लॉंग एक छोटा जाइफल जिसको भी हम आधा यूज करेंगे पास से छे सुकी हुई मिर्चे और दो से तीन स्टिक्स जो है सिनिमन की है तो यह टूटी हुई है तो अल्मूस्ट तीन स्टिक का यूज कर रही हूं है तो आईए अब हम इनको भूनते हैं तो इनका भूनने का एक सीक्वेंस होता है आप बिल्कुल उसी सीक्वेंस में डाले तभी यह मसाला ठीक पनेगा हम सारे मसाले ड्राय रोस्ट करेंगे इसके लिए यहां मैंने एक पैन लिया है और इसमें हम डाल देंगे धनिया नॉर्मल जीरा शाह जीरा सौफ और तेजपत्ते तो पहले हम इनको हलका सा रोस्ट कर लेंगे अभी मैंने यहां पर थोड़े से मसाले डाले हैं क्योंकि इनको भुनने में थोड़ा सा जादा टाइम लगता है बाकी मसाले हम बात में डालेंगे हमें इन मसालों को बिल्कुल धीमी आच पर एक से दो मिनिट तक भुनना है हमें इनको ऐसा ब्राउन नहीं करना है बस जैसी ही इसमें से हलकी सी फ्रेग्रेंस आने लगेगी हम इसमें बाकी के मसाले डाल देंगे मसाले हलके से रोस्ट हो गए है और इसमें से अच्छी सी खुश्बू आने लगी है हम इसमें डाल देंगे लॉंग, जावित्री, स्टार, बड़ी इलाइची, छोटी इलाइची, काली मिर्च, स्टोन फ्लावर, दाल चीनी और सूकी हुई लाल मिर्च इनको हम अच्छे से एकदम धीमी आज पे बस एक से दो मिनिट तक और भूनेंगे आपको धनिया, सौफ, जीरा और देजपत्ता हलका सा भूनना ही होता है, आप चाहें तो बाकी मसाले सिर धूप पिखा लें, उनको भूनने की भी कोई जरूरत नहीं होती है, और आप उनको डायरेक्ट पीस के गरम मसाला बना सकते हैं, तो यहां पर रखम मसालों को इसलिए तो अब मैं इसको एक बॉल में ट्रांसवा करके बिल्कुल ठंडा कर लूगी, मसाले बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, तो हम इने पीसेंगे, तो यहां पर जितनी भी हार्ट चीजें हैं, मैंने उनको अलग कर लिया है, और अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे, और जो भी सेगी नहीं, और अब मैं यहां डाल रही हूं स्टार, तो इसको भी आप इस तरह से तोड़ दें, और यहां मेरे पास है जाइफल, तो जाइफल मैंने पहले निकाल लिया था, हम करीब आदा जाइफल इसमें घिस देंगे, तो यहां पर प्रपोर्शन का थोड़ा ध्यान घड़े मसाले बहुत ही आरोमेटिक होते हैं, अगर कुछ भी आप जाधा या कम कर देंगे, तो आपका मसाले का टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा, अब हम इस मसाले को एकदम बारिक पीस लेंगे, मसाले को मैंने पीस लिया है, और आप में एक छन्नी लेंगे, और मस पीसे मसाला तोड़ा गरम हो जाता है, हम इसको दस से पंदर में तक ठंडा होने देंगे, और इसको स्टोर करने के लिए आप ग्लास का एक बॉटल लें, और वो बॉटल बिल्कुल ड्राय होना चाहिए, मसाले को उसमें भर लें, और मैं बिर्यानी मसाले को फ्रिज में स् कैसा लगा, अगली बार आप से फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केर, और बाबाए